darr ek ehsaas में आपका स्वागत है। इस चैनल पर आपको सुनने को मिलती है डरावनी और सच्ची भूतिया कहानियाँ। अगर आपको ऐसी ही वीडियोस देखना पसंद है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अब बढ़ते हैं आज की कहानी की ओर। हेलो दोस्तों, मेरा नाम महीशिरा है और मेरा जन्म तो उत्तर प्रदेश में हुआ था, लेकिन जब मैं नौ साल का था मैंने अपने घर को छोड़ दिया था। मेरा पढ़ाई में ज़रा भी मन नहीं लगा करता था, ना ही मेरा मन घर के कामों में लगा करता था। मेरा ध्यान हमेशा पारलौकिक शक्तियों की तरफ ही जाया करता था। हमारे घर के पास के घर में एक ऐसी प्रेत आत्मा का साया था ना, रात को एक बूढ़ी औरत उस घर के ऊपर मुझे नजर आया करती। हर कोई उस घर के पास जाने से डरता था, लेकिन मैं रात के वक्त उस घर के नीचे बैठ जाया करता और उस प्रेत आत्मा से बात करने की कोशिश करता। वो मुझे ऐसी ऐसी बातें बताया करती थी कि मेरी आंखें खुली की खुली रह जाती। बचपन में मेरे मन में कई सवाल हुआ करते थे, आखिर पढ़ लिख कर हम कहाँ तक जा सकते हैं, जिंदगी क्या इसे ही कहा जाता है। लेकिन वो प्रेत आत्मा मुझे ऐसी ऐसी बातें बताती जो पारलौकिकी से जुड़ी हुई होती, इसीलिए मेरा मन इन शक्तियों की तरफ खींचा जा रहा था। जब मैं नौ साल का हुआ, मेरा झगड़ा मेरे पिता के साथ हो गया था। वो मुझे स्कूल भेजना चाहते थे और मैं स्कूल नहीं जाना चाहता था। शमशान घाट में तंत्र विद्या सीखना चाहता था और मेरे पिता से इतना ज़्यादा झगड़ा हो गया, मैंने घर छोड़ दिया और उसके बाद से मैं वापस अपने घर कभी नहीं गया। अब मेरी उम्र तेईस साल है। आप कह सकते हैं मैं जवानी में पैर रख चुका हूँ, लेकिन मेरा ध्यान इन चीज़ों की तरफ नहीं है, भौतिक चीज़ों की तरफ नहीं है। मैं पारलौकिक शक्तियों को पाने की आज भी कोशिश कर रहा हूँ। पिछले लगभग तेरह सालों से तांत्रिक बनने की इच्छा है मेरी। कहते हैं मैं तांत्रिक हूँ, लेकिन मैं खुद को तांत्रिक नहीं मानता और आसपास के जितने भी तांत्रिक हैं मैं उन्हें भी तांत्रिक नहीं मानता। सिर्फ शब्द कहने से तांत्रिक कोई तांत्रिक नहीं बन जाता। तांत्रिक उसे कहा जाता है जो इस तीन आयामी दुनिया से परे जा सके और वो भी अपने शरीर के साथ, और इसी के बाद वो वापस भी आ सके। ऐसा करने वाला एक भी तांत्रिक मैंने नहीं देखा है और मैं चाहता हूं मैं वो पहला तांत्रिक बनूं। आज के ज़माने में आपको हर तरह की जानकारी इंटरनेट पर मिल जाती है या आप किताबें पढ़कर वो जानकारी जल्दी हासिल कर सकते हैं, लेकिन फिर भी कुछ जानकारियां ऐसी हैं जो आपको किसी किताब या इंटरनेट पर नहीं मिलती।
तंत्र विद्याओं की जानकारी भी कुछ ऐसी ही है। अलग अलग शमशान घाट में, अलग अलग मठों में जाकर आपको वो जानकारियां इकट्ठी करनी पड़ती हैं, ध्यान लगाना पड़ता है और कई बार अपने शरीर के अंदर ऐसी शक्तियों को ज्वलित करना पड़ता है जिससे आपकी समझ बढ़ने लगे, उन्हें कैसे कंट्रोल किया जाता है। मैं कई बार ऐसी प्रेतात्माओं से उलझ चुका हूं जिसका इस्तेमाल करने के बारे में मैं सोचा करता था। जब मैं चौदह साल का था, मैं एक ऐसे शमशान घाट में पहुंचा था जहां एक सिद्ध योगी जो कि हमेशा ध्यान में रहा करता था, मैं उनसे जानना चाहता था ध्यान की विद्या कैसी होती है, क्योंकि मैं तंत्र की विद्या को बड़ी जल्दी सीखने लगा था। चार महीने वो होश में ही नहीं आए थे, कह सकते हैं कि वो समाधि में रहे। चार महीनों बाद जब उन्होंने अपनी आंखें खोली थी, उनका शरीर बहुत ज़्यादा बेकारी हो चुका था। ऐसा लग रहा था वो अब मरे अब मरे, लेकिन कुछ ही दिनों में उन्होंने अपना शरीर हष्ट पुष्ट कर लिया। उन्होंने मुझे ध्यान की जानकारी दी थी जिससे मैं ऐसी पारलौकिक शक्तियों से बात भी कर सकता था। उसके बाद मैं ऐसी ही पारलौकिक शक्तियों से बात करने की कोशिश भी करता रहा, लेकिन वो सिद्ध योगी वो शमशान घाट में मुझे दोबारा नजर नहीं आए थे। उन्हें भी कई बार ढूंढा मैंने, अलग अलग मठों में गया, अलग अलग शमशान घाट में गया, कई ऐसे तांत्रिकों से मिलकर तंत्र विद्याएं सीखने की वो कोशिशें आज भी जारी है मेरी। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत काम किए हैं। मैं कई ऐसी जगहों पर जाता हूँ जहाँ पर प्रेत आत्माओं का साया होता है। मेरा काम उन प्रेत आत्माओं को उस जगह से दूर भगाना नहीं है, लेकिन मैं उनसे जानकारी इकट्ठी करने के लिए, उनकी शक्ति को काबू करने के लिए ये कोशिश करता ही रहता हूँ। जब मैं उन्नीस साल का था तब श्रीलंका की एक ऐसी रहस्यमय जगह पर पहुंचा था जहां पर एक अजीब सा पेड़ लगा हुआ था। उस पेड़ की पूजा कई लोग किया करते थे और मैंने भी महसूस किया उस पेड़ में कोई ऐसी पारलौकिक शक्ति है। वहां पर वो शक्ति को महसूस करने के बाद मेरा शरीर पेड़ में बदलने लगा था। मैं उस शक्ति को काबू ही नहीं कर पाया। मैं उससे लड़ना चाहता था और ये मेरी सबसे बड़ी गलती थी। कुछ शक्तियां ऐसी होती हैं जिनसे लड़ा नहीं जा सकता, आपको आत्मसमर्पण करना पड़ता है। मैं उस पेड़ को ज़मीन से उखाड़ नहीं सकता था, उसे शमशान घाट ला नहीं सकता था, इसीलिए मैंने उसकी टहनी को जैसे ही काटा, पूरा का पूरा पेड़ राख हो गया और वो पारलौकिक शक्ति जो उस पेड़ के अंदर उन लोगों की शक्ति के जरिए जुड़ी हुई थी, उनकी आस्था के जरिए जुड़ी हुई थी, वो अलग हो गई और मैं दोबारा उस पारलौकिक शक्ति को महसूस नहीं कर पाया।
पहली बार मुझे लगा था जैसे उस पेड़ के जरिए मैं प्रेतों की दुनिया तक जा सकता हूँ। एक ऐसी दुनिया जहाँ पर आपको तरह तरह के प्रेत, भूत और उन्हें काबू करने के तरीके पता लगते हैं। ये मेरी कमज़ोरी थी और मैं उसे दूर नहीं कर पाया। उसके बाद मुझे मौका मिला ही नहीं। ये तो बात रही इतिहास की, मेरे साथ क्या-क्या घटा है। अब वर्तमान की बात करते हैं। मैं जाना चाहता था केरल के उन जंगलों में जहां पर कई कबीले के लोग रहते हैं। मैं नए-नए लोगों से मिलना बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ। कई बार ऐसे लोगों के पास ऐसी जानकारी होती है जो आपको कहीं और नहीं मिलती। वो कबीले के लोग बाहरी लोगों से मिलना बिल्कुल पसंद नहीं करते, इसीलिए मुझे बहुत ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत थी। कई ऐसे कबीले वाले लोग होते हैं जो बाहरी लोगों को देखने के बाद उन पर हमला करने लगते हैं, लेकिन मैं लोगों के मस्तिष्क पर काबू पा सकता हूँ। अगर कोई गुस्से में हो, मैं एक ही क्षण में उसका गुस्सा ठंडा कर सकता हूँ। जब मैं उन जंगलों में उन कबीले वाले लोगों से मिला था, पहले तो वो मुझे अपने इलाके में आने नहीं दे रहे थे, लेकिन मेरे पास ऐसी तांत्रिक विद्याएं हैं, ऐसी तांत्रिक शक्तियां हैं कि मैं किसी को भी मोहित कर सकता हूं। पेड़ के नीचे अपने हाथ से अग्नि जलाने के बाद उस पेड़ को तो आग लगी हुई थी, लेकिन एक भी पत्ता जल नहीं रहा था, जैसे कोई मोमबत्ती हो। वो कबीले के लोग मेरी आंखों में देखकर जैसे भ्रमित होते जा रहे थे और कभी कभार आपको झूठ बोलना पड़ता है। मैं उन्हें कहने लगा था, मैं लोगों की मदद करने के लिए घूमता फिरता रहता हूँ, मुझे अपने कबीले के अंदर आने दो, मैं तुम्हारी जानकारी पाना चाहूँगा। कबीले वाले भ्रमित हो गए थे। उन्होंने मुझे उस कबीले के, वो गांव के अंदर आने का मौका दिया। वो गांव को चारों तरफ से बंद किया गया था। कोई भी बाहरी इंसान वहां उस कबीले के पास भी आ नहीं सकता था, और मैं तो उसके बीच, वो पुराने ज़माने के झोंपड़े, ऐसा लग रहा था सैकड़ों साल पहले के बने हुए वो घर जिसकी लकड़ी जब टूट जाती है या गल जाती है उसे बदला जाता है, लेकिन उसका ढांचा नहीं बदला जाता। वहां पर कई जानवरों की खोपड़ियां पड़ी हुई थी और कुछ खोपड़ियों को देखकर मैं बहुत ज़्यादा हैरान हो चुका था। वो खोपड़ियां किसी भी ऐसे जानवर से मिलती जुलती नहीं थी जो यहाँ आसपास पाए जाते हों। उनसे सवाल पूछे जाने के बाद भी उन्होंने जवाब देना सही नहीं समझा था, लेकिन वहाँ लगभग दो दिनों तक रहने के बाद मुझे एक खास चीज़ पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत थी। उन्होंने एक झोंपड़े में मंदिर बना रखा था, कोई साधारण मंदिर नहीं, वो उसे एक देवी का मंदिर कहते थे।
इच्छा की देवी। इच्छा की देवी के बारे में मैंने पहले कभी सुना ही नहीं था, लेकिन एक जानकारी मेरे पास थी। देश और दुनिया के कई इलाकों में कई ऐसे देवता प्रकट हो जाते हैं जो लोगों की मदद करते हैं और कई बार ऐसी शक्तिशाली चीज़ें उन्हें देकर जाते हैं जिसका इस्तेमाल वो लोग सही से कर नहीं पाते, और जब सही इंसान के पास वो चीज़ पहुंचती है तो उसका इस्तेमाल बहुत विशाल तौर पर किया जा सकता है। मैं उस मंदिर में एक बार जाना चाहता था। क्या है इच्छा की देवी? आखिर इच्छा की देवी उनकी इच्छाएं पूरी कैसे करती है? लोगों से मैंने बहुत बार पूछा था, मुझे बस एक ही बात बताई गई थी, इच्छा की देवी का वो जो मंदिर है ना, उसके आसपास भी कोई पराया इंसान आ नहीं सकता। सिर्फ कबीले के लोग जिनका जन्म यहाँ पर हुआ हो वही उस मंदिर के अंदर जा सकते हैं, और उस इच्छा की देवी की बात करना भी यहाँ पर वर्जित माना जाता है। अगर मैंने इच्छा की देवी का नाम भी लिया, वो मुझे इस कबीले से बाहर निकाल देंगे, और एक गलती होने के बाद दोबारा मैंने वही गलती की तो वो मेरा सर काट देंगे। मैं उनके सामने अपनी शक्तियों का प्रदर्शन करता जा रहा था, लेकिन फिर भी वो मुझे धमकी दे रहे थे। वो मरने से नहीं डरते थे। मेरी एक गलती मेरी मौत की वजह बन सकती थी। अगले पांच दिनों तक कबीले के लोगों से मैं मिलता जुलता रहा, उनका भरोसा जीतता रहा। मैं बस उस मंदिर के अंदर जाना चाहता था, लेकिन चाहे जितना भी उनका भरोसा जीत लो, कोई भी इंसान मुझे उस मंदिर के पास फटकने नहीं दे रहा था। इसीलिए मुझे लगा मुझे किसी ऐसे समय पर वहां जाना चाहिए जब आसपास कोई मौजूद ना हो। लेकिन उससे पहले मंदिर के अंदर क्या मौजूद है, क्या रखा गया है, उसकी जानकारी कैसे पाऊं? इसके लिए मैंने अपनी तंत्र विद्या का इस्तेमाल किया था। उस कबीले की एक लड़की जिसकी उम्र 21 साल होगी, यहाँ पर शादी का एक अलग नियम था। कोई भी लड़का अगर किसी लड़की को पसंद करता है तो वो उससे शादी नहीं कर सकता जब तक वो लड़की उस लड़के को पसंद नहीं करती। यहाँ कोई भी लड़की किसी भी लड़के की तरफ अगर उंगली रख देती है, उस लड़के को उससे शादी करनी ही पड़ती है। मैंने एक ऐसी लड़की ढूंढी जो ठीक ठाक दिखती थी, उसे मोहित कर सकता था। अगर मैं उससे शादी कर लूं, उसे फंसाऊं, शायद वो मुझे उस मंदिर की जानकारी दे दे। मैं उससे शादी करना नहीं चाहता था, लेकिन उसे बेवकूफ़ तो बना ही सकता था ना। मैं ऐसे काम काफ़ी बार कर चुका था।
भले ही मैं उस मंदिर के आसपास नहीं जा सकता था, लेकिन यहां पर किसी भी लड़की को अगर आप अपनी तरफ मोहित करने को मजबूर कर दो, उससे रोक टोक नहीं थी। मैं उस लड़की के इर्द गिर्द घूमता रहा, उसे अपनी तंत्र विद्याएं दिखाता रहा, कैसे मेरे शरीर पर निशान है, कैसे उसके मस्तिष्क के अंदर मैं घुस सकता हूं, उसकी मन की बातें पढ़ सकता हूं, लेकिन सिर्फ कुछ हद तक। वो लड़की धीरे धीरे मोहित होती जा रही थी। सम्मोहन विद्या के जरिए मैं उसे करीब लाता रहा। अगले तीन दिनों तक वो मुझे अपनी हर बात बताने लगी। वो मुझसे प्यार करने लगी थी और मैंने उससे वादा किया, मैं तुमसे शादी करूंगा, लेकिन उसके लिए तुम्हें मुझे अपनाना होगा। यहाँ कोई भी इंसान मुझे अपने जैसा नहीं समझता, मुझे बाहरी मानता है, इसीलिए कबीले वालों को भी मैं अपना दोस्त, अपना करीबी नहीं मान पा रहा हूं। वो लड़की ने कहा था, तुम बिल्कुल मेरे अपने जैसे हो, जो भी पूछो, जो भी बात करो, मैं खुल के बात करूंगी। मैंने उसकी परीक्षा लेने के लिए कहा और उससे जवाब मांगा, बताओ मुझे उस मंदिर के अंदर क्या है। अगर तुम मुझे सच बताओगी मैं तुमसे शादी करूंगा, अगर तुम झूठ बताओगी या ये कहोगी कि मैं बाहरी हूं, मैं ये बात सुन नहीं सकता, मैं यहां से चला जाऊंगा, दोबारा तुम्हारी आंखों के सामने कभी नहीं आऊंगा। सम्मोहन विद्या का असर कहें या प्यार कहें, वो लड़की मुझे एक एक बात बताने लगी थी। वो मंदिर के अंदर लकड़ी का बहुत सारा सामान पड़ा है, वहां कोई भी धातु की चीज को ले जाया नहीं जा सकता, और जब उस मंदिर के अंदर जाया जाए तो सिर्फ सूती कपड़े ही पहने जा सकते हैं, यानी रुई से बने हुए वो कपड़े। इस तरह वहां सिर्फ शुद्ध इंसान ही जा सकता है, जो कि ये कबीले वाले हैं। वो मुझ पर भरोसा करने लगी थी और कह रही, तुम भी एक शुद्ध इंसान हो, इसीलिए तुम्हारे पास ऐसी शक्तियां हैं, ऐसी तंत्र विद्या साधारण इंसान नहीं कर सकता, तुम्हारे अंदर कुछ ना कुछ जरूर है। फिर उसने मुझे वो लकड़ी की मूर्ति के बारे में बताया, इच्छा की देवी की मूर्ति, जो कि इच्छा की देवी ने खुद दी थी, अपने हाथों से कबीले के एक पूर्वज को दी थी। तब से उसका मंदिर यहां पर बनाया गया है। उसके सामने मांगी गई कोई भी इच्छा पूरी होती है, लेकिन वो सिर्फ कबीले वालों को दी गई है और कबीले का कोई इंसान ही उस शक्ति का इस्तेमाल कर सकता है, इच्छा मांग सकता है। और इच्छा मांगने के लिए सबसे पहली शर्त है कि जो भी इच्छा मांगनी हो उसे सच्चे दिल से मांगना पड़ता है, उसके पीछे कोई भी लालच छिपी होनी नहीं चाहिए। अगर लालच का असर वो इच्छा की देवी के मूर्ति के सामने प्रकट हो गया तो वो इच्छा की देवी यहां से हमेशा हमेशा के लिए चली जाएगी।
वो लड़की से मुझे बहुत ज़्यादा जानकारी मिल गई थी। इच्छा की देवी की मूर्ति, एक ऐसी देवी जो आपकी इच्छाएं पूरी करती है। यहाँ अगर वो मूर्ति सच में मौजूद है तो मुझे उसके सामने अपनी इच्छा जाहिर करनी ही होगी। मैं एक बड़ा तांत्रिक था। भूत प्रेत को मैं अपने काबू में कर सकता था और ऐसी शक्तियों को काबू करने की इच्छा मेरी पहले से रही थी। अगर मैं इच्छा की देवी को ही काबू कर पाया, क्या नहीं कर सकता। मैं ना सिर्फ इस भौतिक दुनिया में अपनी इच्छाएं पूरी कर सकता हूं, बल्कि पारलौकिक दुनिया में भी अपनी हर इच्छा को पूरी कर सकता हूं। दुनिया का सबसे शक्तिशाली तांत्रिक बन सकता हूं। चेहरे पर मुस्कुराहट, चेहरे पर चमक आ गई थी मेरी, और वो लड़की मेरी तरफ देखे जा रही थी। उसने कहा, तुम इतना खुश कैसे हो गए? मैंने उसे झूठ बोलते हुए कहा था, इस कबीले का एक एक सदस्य बनकर मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। मैं कल ही तुमसे शादी करना चाहूँगा। आज मुझे जाना है, मुझे बहुत तैयारी करनी है। वो लड़की बहुत ज़्यादा खुश थी। जैसे ही उसके वो झोंपड़े से मैं बाहर निकला था, आज रात मैं उस मंदिर के अंदर जाने वाला था जिसके आसपास भी कोई रात को नहीं फटकता। कहते हैं वो पवित्र देवी है। जैसे ही मैं उस मंदिर के पास था, आभास होने लगा एक ऐसी शक्ति जो उस झोंपड़े को, जो उस मंदिर को बांधे हुए थी, मैं अपनी शक्तियों से उसे रोकने की कोशिश कर रहा। बिना सुरक्षा का घेरा बनाए किसी मंदिर को सुरक्षित नहीं किया जा सकता। प्राचीन समय से ही जो पवित्र मंदिर हुआ करते थे, उसके इर्द गिर्द ऐसा पवित्र घेरा बनाया जाता था। कोई भी आक्रमणकारी उस पवित्र घेरे को पार नहीं कर सकता। अगर उसने पार किया तो उसकी मौत तय होती थी। ऐसा ही कुछ इस मंदिर के साथ भी था। मैं कोई और इच्छा से इस मंदिर के अंदर जाना चाहता था। मैं मरना नहीं चाहता था, इसीलिए तंत्र विद्या का इस्तेमाल करने लगा। मेरे पास वो विभूति थी जिसे मैं अगर उस मंदिर के इर्द गिर्द फेंकता तो वो पवित्र घेरा मेरी आंखों के सामने चमकने लगता। मैंने वैसा ही किया। मैंने वो विभूति को उस मंदिर के चारों तरफ बिखेरना शुरू कर दिया। वो पवित्र घेरा मेरी आंखों के सामने चमकने लगा था। अब मुझे उसकी काट ढूंढनी थी। ऐसे पवित्र घेरे को काटने के लिए मुझे सिर्फ दस मिनट की तंत्र विद्या का इस्तेमाल करना था। बैठ गया मैं उसी घेरे के सामने साधना में। भले ही अपने शरीर के साथ मैं इस मंदिर के अंदर नहीं जा सकता था, लेकिन मैं अपनी आत्मा को शरीर से निकालकर उस सुरक्षित घेरे को पार कर सकता था। हर आत्मा पवित्र होती है। किसी जगह हम अपने शरीर से नहीं जा सकते, लेकिन अपनी आत्मा को वहां पर ले जा सकते हैं।
उस पवित्र घेरे को अपनी आत्मा से पार किया था और जैसे ही मैंने पार किया, मेरे लिए वो पवित्र घेरा खुल चुका था। दोबारा अपनी आत्मा को अपने शरीर में डालकर अब मैं उस मंदिर के अंदर बड़ी आसानी से जा सकता था। मंदिर के अंदर मैंने देखा नक्काशी की गई थी लकड़ी के ऊपर। ऐसी नक्काशी मैंने कभी किसी मंदिर के अंदर नहीं देखी थी। अंदर से पूरी तरह से लकड़ी का बना हुआ वो मंदिर, लेकिन लकड़ी प्राचीन होने के बावजूद जरा भी खराब नहीं हुई थी। मैं इधर उधर झांकता रहा। मुझे सोने चांदी की चीजें भी नजर आई थी। वहां कई सोने के चमकते हुए प्याले पड़े थे, चांदी के कई सिक्के पड़े थे, पीछे तो जैसे कई गहने पड़े हुए जो सबने शायद इस मंदिर के अंदर ही रखे हुए थे। जैसे हम किसी लॉकर में या किसी बैंक में रखते हैं ना, यहाँ लोग मंदिर में रखा करते थे। और ऐसा सुरक्षित मंदिर जहाँ कोई साधारण इंसान आ ही ना पाए, कौन चुराएगा। लेकिन उन्हें क्या पता था मैं तो इस मंदिर में आ सकता था। मेरी एक खूबी थी, सोने चांदी पर मैं मोहित नहीं होता था। ये भौतिक चीजें हैं, इस पर मोहित होना क्या कोई खास मकसद था मेरा? बिल्कुल नहीं। सोने चांदी की चीजों को मैंने ऐसे अनदेखा कर दिया जैसे साधारण मिट्टी की चीजें हों। मेरा ध्यान तो सामने रखी वो लकड़ी की मूर्ति पर पड़ा था। वो लकड़ी की मूर्ति कितनी कीमती होगी? आप सोच रहे होंगे कीमत यानी रुपए। कीमत सिर्फ रुपयों से ही नहीं होती, कीमत आपकी शक्ति को सोखने की वो स्तर को भी कहा जाता है। वो मूर्ति इस भौतिक दुनिया में हो सकता है सबसे कीमती चीज हो जिसका इस्तेमाल करना किसी और को आता ही ना हो। मैं उस मूर्ति के करीब जाता गया, जाता गया। करीब से वो लकड़ी की मूर्ति को मैंने देखा। साधारण सी मूर्ति लग रही। ऐसी लकड़ी की कई मूर्तियां मैंने देखी थी। जैसे ही मैंने उस मूर्ति को छूना चाहा, वो मूर्ति एक देवी की थी और दो कदम उस लकड़ी की मूर्ति ने पीछे हटाए थे। मेरी आंखें खुली की खुली थी। कैसे एक लकड़ी हिलकर अपने आप को बचाने की कोशिश कर रही है मेरे हाथों से। मैंने दोबारा उस लकड़ी की मूर्ति को पकड़ने की कोशिश की। दो कदम वो लकड़ी की मूर्ति और पीछे हो गई थी, जिसके बाद मैं हक्का बक्का था। लेकिन उस मूर्ति को पकड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। उसे छूकर ही मैं महसूस कर सकता था आखिर उसमें कितनी शक्ति है, कौन सी महान शक्ति है जिसे मैं काबू कर सकता हूँ। मेरे कई साथी, कई तांत्रिक साथी, कुछ बीस तीस साल के तो कुछ अस्सी नब्बे साल के। कुछ ने वेताल को काबू किया हुआ है तो कुछ प्रेतात्माओं को काबू करके उनसे काम करवाते हैं। कुछ ऐसे महान तांत्रिक भी हैं जो दूसरी दुनिया की शक्तियों को भी अपने काबू में कर लेते हैं। लेकिन इच्छा की देवी, इच्छा की देवी को हर कोई ढूंढ रहा होगा। मेरे सामने एक ऐसी मूर्ति थी, अगर मैं इस शक्ति को काबू कर पाया शायद मुझे इस भौतिक दुनिया में रहने की जरूरत ही ना पड़े। इसके बाद मैंने एक झटके से उस मूर्ति को छूने की कोशिश की। वो मूर्ति के अंदर से एक चिंगारी सी निकली जो मेरी उंगली को छुई। मुझे करंट का झटका सा लगा। मुझे गुस्सा भी आ गया था। आखिर ये इच्छा की देवी की मूर्ति मुझसे बचने की कोशिश क्यों कर रही है? मैं तो एक बहुत बड़ा तांत्रिक हूँ, बड़ी बड़ी तंत्र विद्याएं मेरे पास थी। वो साधारण कबीले के लोग वो इस मूर्ति को छू पाते होंगे, मैं क्यों ना छूं? आखिर मेरी भी इच्छा है, मैं उस इच्छा को इस मूर्ति के जरिए पूरा करना चाहता था। इसीलिए गुस्से में मैंने उस मूर्ति की तरफ देखते हुए कहा था, तुम जो भी देवी हो तुम्हें मेरे काबू में तो आना ही होगा। तुम्हारा मुकाबला मेरी शक्तियों के सामने कुछ नहीं है। इस लकड़ी की मूर्ति में रहकर तुम्हें कोई फायदा नहीं होगा। यह शक्ति को सोख कर जब मैं अपने शरीर में डालूंगा तुम मेरे साथ रहोगी और मैं इस दुनिया में बड़े बड़े काम कर सकता हूँ, या कहूँ इस दुनिया से परे के बड़े बड़े काम कर सकता हूँ। मुझे छूने दो, मैं छूना चाहता हूँ इस मूर्ति को, मुझे तुम्हारी शक्ति को महसूस करना है। उसके बाद मैंने ज़बरदस्ती उस मूर्ति को पकड़ने की कोशिश की। जैसे ही मैंने उस मूर्ति को छुआ था, मेरी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा था। ऐसा लगने लगा था जैसे मैं धरती से एक झटके में ऊपर की तरफ उठ गया हूँ। मुझे गोल गोल घूमती हुई धरती नजर आई, चांद नजर आया और मैं जैसे सूरज के करीब से निकल रहा। हर चीज़ छोटी छोटी होती जा रही थी। मैं ब्रह्मांड के छोर तक निकल कर गया और ये एक क्षण में ऐसा आभास था जिसने मेरी आंखों को चकाचौंध करके रख दिया था। मैं इस शक्ति का जैसे जैसे आभास करता जा रहा था, मुझे ऐसा लग रहा था ऐसी शक्ति का तो मुझे कब से इंतजार था। कितनी महान शक्ति लग रही है, भौतिकी में इससे बदलाव किए जा सकते हैं। मुझे तो इसे अपने वश में करना ही होगा। मैंने जैसे ही वो आभास पूरा किया, उस मूर्ति के सामने मैं उसे झांक रहा और उस मूर्ति के भी दो आंखें झपकने लगी थी। मैंने उस मूर्ति को कहा था, तुम्हें मेरे पास आना ही होगा, मैं तुम्हें खुद में समा लूंगा। ऐसी शक्ति का इस्तेमाल करके मैं कुछ भी कर सकता हूं। तब उस मूर्ति से गूंजती हुई एक आवाज आई थी, ये इच्छाएं हैं जिसके दृश्य मैंने तुम्हें दिखाए हैं। इच्छाएं भौतिकी तक ही सीमित रह जाती हैं और तुम्हारी इच्छाएं भी भौतिक ही हैं। तुम पवित्र नहीं हो।
मैंने हंसते हंसते कहा था, पवित्र और अपवित्र सिर्फ हमारी सोच होती है। ये सृष्टि बनाई ही इसीलिए गई है ताकि इसमें कर्म किए जा सके, वो चाहे अच्छे हों या बुरे हों, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम्हें यह शक्ति मुझे देनी ही होगी। मैं इस शक्ति को अपने काबू में करना चाहता हूँ। तब उस मूर्ति से आवाज़ आई थी, तुम्हारी भौतिकी की इच्छाएं ही तुम्हें ले डूबेंगी। तुम इस मूर्ति को अपने पास रख सकते हो, खुद में समा सकते हो, लेकिन ये शक्ति को काबू नहीं कर पाओगे। ये शक्ति तुम्हें मार देगी। मैंने मुस्कुराते हुए कहा था, चाहे जो हो जाए, मरते हम थोड़े ना हैं, हमारा शरीर मरता है। इस शक्ति को अगर मैं काबू ही कर लूं, मुझे इस भौतिक शरीर की क्या ज़रूरत रह जाएगी। मैंने उस मूर्ति को अपने सीने से लगा लिया और मैं उस तंत्र विद्या का इस्तेमाल कर रहा। मेरे शरीर के अंदर से जैसे लपटें निकल रही और उस लकड़ी को मैंने शरीर से चिपका लिया। एक जैसे चमड़ी की परत बनकर वो मेरे शरीर से चिपक गई थी। छाती पर एक निशान सा रह गया। मैं हंसने लगा और एक आवाज़, एक आवाज़ आई थी उस देवी की, मैं तुम्हें श्राप देती हूँ, ये शक्ति तुम्हें मरने पर मजबूर कर देगी, तुम्हारी इच्छाएं ही तुम्हें ले डूबेंगी। ये आखिरी आवाज़ थी जो मैंने वो इच्छा की देवी की सुनी थी। उसके बाद मुझे बाहर से आवाज़ें सुनाई देने लगी। शायद मेरी ये बातें कोई ना कोई सुन रहा था। जैसे ही मैं मंदिर से बाहर निकला, वो लड़की मंदिर के बाहर रो रही थी, लेकिन फिर भी अपनी आंखों के वो आंसू पहुंचते हुए वो कहने लगी, वो सब तुम्हें माफ कर देंगे, तुम मेरी बात मानो, माफी मांग लो। इच्छा की देवी बहुत दयालु है, वो तुम्हें माफ कर देंगी। देखो, ऐसा कुछ मत करो जिससे तुम हमारे कबीले के सामने बुरे बन जाओ। वो तुम्हें यहां रहने नहीं देंगे, वो हमारी शादी को मंजूर नहीं करेंगे। मेरी बात मानो, उस मूर्ति को वहीं पर रख दो, तुम अपवित्र मत बनो। मैंने हंसते हंसते कहा था, तुम्हारी शादी की किसको ज़रूरत है? ये शरीर शादी करता है, हमारी आत्मा शादी थोड़े ना करती है। आत्मा बच्चे पैदा नहीं करना चाहती, मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं। जानकारी चाहिए थी, वो जानकारी तुमने मुझे दे दी। वो लड़की गुस्से में थी, लेकिन अपने हाथ को जैसे ही मैंने उसके माथे पर रखा, वो पहले से सम्मोहित थी, मुझ पर मोहित थी। बेहोश होने में उसे समय नहीं लगा और किसी को वो बता भी ना पाई। उस कबीले से रात के वक्त मैं बाहर निकला था, बड़ी खुशी में। मुझे वो आभास हो पा रहा था, मेरे शरीर के अंदर एक ऐसी शक्ति है जिसे बस काबू करना है। काबू हो जाएगी तो मैं भी इच्छाएं पूर्ण कर पाऊंगा। हर इच्छा पूरा कर पाना, पूरे ब्रह्मांड की शक्ति को अपनी मुट्ठी में कर पाना, आखिर ऐसी शक्ति किसे नहीं चाहिए।
उस जंगल से बाहर निकलते ही मैं बहुत ज़्यादा खुश था। उनसे मैं जिंदा बच गया था, बचकर आ गया था। मुझे अब एक खास जगह जाकर सिद्धि करनी होगी। वो सिद्धि से मैं इच्छा की देवी को काबू कर पाऊंगा। मैं जैसे ही वो खास जगह पहुंचा था जहां तांत्रिकों का मेला लगता है। ये आधी रात को लगता है और मुझे वहां पहुंचने में तीन दिन का समय लगा था। वो तांत्रिकों के बीच सभी तांत्रिक अपनी अपनी वो शक्तियों को वहां सबको दिखाते हैं। आखिर किसने कैसी सिद्धि की थी। ये साल में एक बार ये दिन आता है और इस दिन सभी तांत्रिक एक दूसरे की मदद करने की कोशिश करते हैं। वहां लगभग तेईस तांत्रिक थे और उन तांत्रिकों के बीच मैंने अपनी छोटी मोटी शक्तियों का प्रदर्शन किया। सभी बहुत ज़्यादा उत्साहित थे क्योंकि मैं एक नया तांत्रिक था, मेरी कोई ज़्यादा उम्र भी नहीं थी। सभी कह रहे, एक ना एक दिन तुम बहुत बड़े तांत्रिक बनोगे, तुम्हारी शक्तियां ना सिर्फ इस भौतिक जीवन तक रहेंगी बल्कि तुम इससे पारलौकिक शक्ति को भी अपने काबू में करने की कोशिश कर पाओगे। तुम दूसरी दुनिया में हमसे जरूर मिलोगे। हम वहां पर एक साथ ये तंत्र विद्याओं से इससे आगे की दुनिया, वो सत्यलोक तक पहुंचने की कोशिश जरूर करेंगे। वेताल की शक्ति, प्रेतात्मा की शक्ति, हर एक तांत्रिक अपने शरीर में कैद वो शक्तियों का प्रदर्शन कर रहा था। लेकिन अंत में मैंने जैसे ही अपने अंदर इच्छा की देवी की वो शक्ति को निकालना शुरू किया जो अभी तक मेरे काबू में नहीं थी और इनसे मैं मदद चाहता था। आखिर ऐसी इच्छा की देवी को पूरी तरह से काबू मैं कैसे कर पाऊंगा? वो लाल रंग का धुआं जो मेरे शरीर से निकलने लगा था, हर एक तांत्रिक हक्का बक्का सा था। वो हैरान हो चुके थे और उसके बाद उनकी फटी हुई आंखें देख मैं गर्व से फूला नहीं समा रहा था। कुछ ऐसा जो उन्होंने अभी तक नहीं पाया था वो मेरे शरीर के अंदर था। सभी मेरे करीब आकर मुझे ठंडा होने को कह रहे, मैं इस शक्ति को जल्दी काबू नहीं कर सकता, सबका यह कहना था। मैंने उनसे पूछा, मुझे यह काबू करनी है, यह शक्ति। उन्होंने एक एक सवाल पूछे, मैंने सही सही जवाब दिए, सिवाय वो चोरी के। मैंने ये इच्छा की देवी को चोरी नहीं किया है, बल्कि इसे पाया है। कहां से पाया है मैं बताना नहीं चाहता। सबने मुझे आगाह किया था, कुछ शक्तियां काबू करने के लिए नहीं होती, कुछ शक्तियां इस सृष्टि को चलाने के लिए होती है। तुम ऐसी शक्ति को काबू मत करो। पवित्र शक्तियों को काबू करने पर हमें कुछ ऐसा मिलता है जिसको हम सोच तक नहीं सकते। मैंने बस उनसे ये सवाल पूछा था, आप ये बताइए इसे काबू किया जा सकता है या नहीं? कई तांत्रिकों के पास तो जवाब ही नहीं था।
कुछ तांत्रिकों के पास जवाब था, नहीं, ऐसी महान शक्ति को काबू नहीं किया जा सकता। और उनमें से एक तांत्रिक जो ऐसी शक्तियों को पाने के लिए घोर तप किया करता था, उसने मुझे जवाब दिया था, ऐसी शक्ति को अगर तुमने काबू कर लिया तो बहुत कुछ कर सकते हो और मैं तुम्हें सच सच बता दूंगा, लेकिन क्या तुम इसके बाद मेरी भी मदद करोगे? वादा करना होगा तुम्हें। मैंने कहा, मैं वादा करता हूं, ऐसी शक्ति से अगर मैं आपकी भी मदद कर पाऊं तो ज़रूर करूंगा। इच्छाएं तो आपकी भी होंगी, पूर्ण ज़रूर होंगी। वो तांत्रिक बहुत ज़्यादा खुश था। उसने कहा, तुम्हें एक एक करके इस शक्ति को हराना होगा। ऐसी दैवीय शक्तियां धीरे धीरे हारती हैं, एक बार में काबू नहीं की जाती। ये शक्ति धीरे धीरे निकलेगी, तुम एक एक करके उसे काबू करते जाना। मान लो तुमने कोई प्रेत को काबू कैसे किया था? मैंने कहा, उसको हिस्सों में तीन रातें लगी थी। तब उस तांत्रिक ने कहा, यह दैवीय शक्ति है, कोई प्रेत आत्मा नहीं। हो सकता है तुम्हें दस से ग्यारह दिन लग जाएं, पंद्रह दिन लग जाएं। छोटे छोटे हिस्सों में उसको काबू करने की कोशिश करो। जैसे उसकी क्या क्या शक्तियां हैं, क्या क्या इच्छाएं हैं, एक एक इच्छा पर हावी होते जाओ, उस पर पूर्ण रूप से हावी हो जाओ और वो शक्ति तुम्हारी हो जाएगी। तुम समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? उन्होंने मेरे ज्ञान चक्षु खोल दिए थे। जो तरीका मेरे समझ में नहीं आ रहा, उन्होंने बड़े सरल भाषा में समझा दिया, लेकिन सतर्क जरूर किया था। तुम्हें ध्यान रखना होगा, दैवीय शक्ति किस स्तर तक अपने आप को बढ़ा सकती हैं, ये तुम्हें समझना होगा। हो सकता है तुम्हें पंद्रह रातों से ज़्यादा लग जाए। ध्यान रखना, काबू करने की कोशिश करते रहना, उसे खुद पर हावी मत होने देना और बड़े हिस्से से जैसे उलझने की कोशिश मत करना, छोटे छोटे टुकड़ों से करना, शायद तुम उसे आसानी से काबू कर पाओ। उन्होंने मुझे बता दिया था तरीका और मैं वादा भी करके आया था। इच्छा की देवी को अगर काबू कर लिया, किसी और तांत्रिक की छोटी सी मदद कर भी दूंगा, मेरा क्या जाने वाला है। मैं जैसे ही तांत्रिकों के वो झुंड से बाहर निकला था, पीछे मेरी ही बातें चल रही थी। मैं जान पा रहा था ऐसी शक्ति जो सब पाना चाहते हैं, मैंने उसे बस काबू करने की शुरुआत कर दी है। मैं ऐसे जंगली इलाके में पहुंचा था जहां मुझे कोई परेशान ना करे। मैं इससे पहले भी यहां पर आकर कई तंत्र साधनाएं कर चुका था। दूर दूर तक जानवर ही फैले हुए हैं, कोई भी इंसान यहां रात के वक्त आना पसंद नहीं करेगा। क्या पता किसे जख्मी होकर मरना पड़ जाए। इसीलिए यहां इस छोटे से झोंपड़े में बैठकर मैं कुछ रातें बिताऊंगा। मुझे दस से ग्यारह दिन ही लगेंगे। मैं ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करता। ऐसी शक्ति को काबू करने के बाद समय को भी धीमा करना सीख जाऊंगा मैं। यह पहली रात थी।
मैंने अपने शरीर में समाई हुई उस इच्छा की शक्ति को जगाना शुरू कर दिया। कुछ छोटे से हिस्से को सबसे पहले छोटे हिस्से से उलझने की कोशिश करूंगा, पता तो करूं ये शक्ति कितनी महान है, काबू हो पाएगी, कितने समय में हो पाएगी। वो छोटी शक्ति को जगाने के बाद मैं महसूस कर पा रहा था मेरी इच्छाएं प्रज्वलित होने लगी थी। मेरे मस्तिष्क में मुझे रोशनी महसूस होने लगी थी। जैसे हर शक्ति आपको रोकने की कोशिश करती है, तंत्र साधना में भी आपको विपदाएं आती हैं। यहां पर भी एक विपदा आनी शुरू हो गई। मेरे शरीर का तापमान बढ़ना शुरू हो गया, जैसे बहुत ज़्यादा बुखार हो। इससे पहले भी जब मैं प्रेत आत्माओं को काबू करने की कोशिश करता हूं, ऐसा मेरे साथ होता ही है। शरीर मेरा अपने आप गर्म होता जा रहा था, लेकिन पास के तालाब में मैं बैठ गया, अपने सर को बाहर निकालकर। धीरे धीरे शरीर से धुआं निकलना शुरू हो गया था और तब मैं समझने लगा था ये पहली विपदा है उस शक्ति की मुझे रोकने की, जैसे अड़चने बनाई जा रही हैं। कोई बात नहीं, इस तापमान को ठंडा करने के लिए भी मेरे पास तंत्र साधना है। मैं मंत्रों का उच्चारण शुरू हो गया। शरीर मेरा अपने आप ठंडा होता जा रहा था। वो पूरे तालाब को बर्फ में बदल दिया था मैंने। ऊपरी तरफ बिल्कुल ठंडी परत थी बर्फ की। तब जाकर लगभग तीन घंटों तक वो आपदा ने मुझे परेशान किया। फिर शरीर मेरा ठंडा होने लगा। लगभग कुछ समय बाद तापमान फिर से बढ़ने लगा। वो पूरी रात शरीर का तापमान संतुलित करने में ही मेरी निकल गई, लेकिन सुबह की पहली किरण ही मेरे शरीर पर जैसे सारा असर कम करने के लिए थी। मैंने वो हिस्से पर काबू पाने की कोशिश की और उस पर काबू पाया, लेकिन उस शक्ति को मैं इस्तेमाल तभी कर पाऊंगा जब मैं पूरी की पूरी इच्छा की देवी की शक्ति को अपने कंट्रोल में कर लूंगा। जब तक मैं एक छोटे से हिस्से को भी छोड़ चुका हूं, तब तक मैं पूरी शक्ति का इस्तेमाल नहीं कर सकता। अगली रात फिर से मैंने एक हिस्से पर काबू पाने की कोशिश की। वो शक्ति के छोटे से हिस्से को मैंने महसूस किया और देखा अब फिर से कैसी विपदा मेरे शरीर के ऊपर आती है। ये दूसरी रात थी। मेरी एक टांग पर घाव बनने लगे। धीरे धीरे खून की बूंदें उस घाव से टपकने लगती। मैं अपनी उस टांग के ऊपर मिट्टी मलने के बाद तंत्र विद्या का इस्तेमाल करता और घाव को भरने की कोशिश करता। इतने में मेरी दूसरी टांग पर एक घाव हो गया। अपने आप वो घाव बन रहे थे। ऐसा लग रहा था कोई शक्ति शरीर पर जख्म करती जा रही है। ये वो छोटा सा हिस्सा था उस शक्ति का। मैं पूरी रात घाव को भरने में लगा रहा और अगले दिन वो शरीर पर घाव जो कि आधे भर चुके, मैं खून को रोक चुका था, लेकिन रात गुजर गई। उस हिस्से पर भी मैंने काबू पा लिया। पता नहीं कितनी रातें लगेंगी, लेकिन रात मैं बहुत तंग रहा था। जख्म दर्द भी बहुत ज़्यादा कर रहे थे। हम तांत्रिकों को ऐसा दर्द तो सहना ही पड़ता है।
तीसरी रात मुझे लग रहा था मेरे शरीर पर बुरे बुरे असर होने शुरू हो जाएंगे, लेकिन ऐसे असर, वो जो घाव थे ना, अब वो घाव से खून नहीं निकल रहा, जैसे लंबे लंबे केंचुए जैसे कीड़े निकलने लगे थे। बड़ी घिन आ रही थी मेरे शरीर से, ऐसे कैसे कीड़े निकल रहे, कभी आंख से चींटियां, कभी मुंह से कॉकरोच। घिन के मारे मैं बार बार उस तालाब में चला जाता, मुंह धोता। वो गंदे तालाब के पानी को पीना भी मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा था, लेकिन पूरी रात घाव से निकलने वाले वो कीड़े, ऐसा लग रहा था मेरा शरीर कमज़ोर होता जा रहा है। लेकिन मुझे तंत्र विद्याओं की जानकारी थी, जिससे मैं उसे काबू करने की पूरी रात कोशिश करता रहा। इस तरह से रात गुजरी थी। अगली सुबह वो कीड़ों की लाशें चारों तरफ और बदबू ही बदबू हो चुकी थी। इस जगह को छोड़कर मैं जा नहीं सकता था। तीन रातें गुजर गई। धीरे धीरे मैं काबू पा ही लूंगा, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। ये सारे घाव भर जाएंगे, शरीर मेरा स्वस्थ हो जाएगा और मेरा मन भी तृप्त हो जाएगा, इच्छाएं जो पूरी हो जाएंगी मेरी। चौथी रात बिल्कुल अलग थी। मैं एक हिस्से पर काबू पाने की कोशिश कर रहा। मुझे बहुत ज़्यादा प्यास लगने लगी। मैं मंत्र बोलने की कोशिश करता जा रहा था, मेरा मुंह सूखे जा रहा। फिर मुझे लगा ये वो आपदा है जो मुझ पर आ रही है, मुझे पानी पीना होगा। मेरा मुंह चिपक रहा था, ज़बान मेरे मुंह में चिपक जाती और शब्द बाहर नहीं निकलते। मैं उस तालाब में गया था, पानी पिया मैंने और उसके बाद और ज़्यादा प्यास। पानी पीता जा रहा था, मैं पीता जा रहा था, पेट भरने का नाम नहीं ले रहा। पूरी रात मैंने पानी पीते हुए बिताई थी। प्यास ऐसी लगी हुई थी, मैं तड़प रहा था। लेकिन आधा तालाब पीना किसी एक इंसान के लिए कोई आसान काम नहीं। मैं पी गया, मेरा पेट तक नहीं फूला। वो पानी कहाँ पर गया मैं नहीं जानता। जैसे मेरी ज़बान से किसी और की इच्छा पूरी हो रही हो, जो जल की इच्छा कर रहा था, ऐसा आभास हुआ मुझे। और उसकी अगली रात उससे भी ज़्यादा अजीब निकल रही थी। मेरे शरीर पर उस रात बाल निकलने लगे थे, चेहरे पर भी बाल आते जा रहे थे, नाखून मेरे लंबे होने लगे। ऐसा लग रहा था जैसे मैं भेड़िया मानव बन रहा हूं। धीरे धीरे मेरा शरीर बदलता गया और भूख बहुत ज़्यादा। पास में रखा खाना मैंने खाया, वो सेब, सूखे हुए वो फल, स्वाद अच्छा नहीं आ रहा। मांस खाने का मन कर रहा था। मैं जंगलियों की तरह जंगल में भागा जा रहा। कभी कोई खरगोश पकड़ने की कोशिश करता तो कभी चमगादड़ को ही चबा कर खा जाता। पूरी रात जानवरों की तरह बिताई थी मैंने वो जंगल में। मेरे चेहरे पर खून लगा। सूरज की पहली किरण पड़ते ही मैं इंसानी शरीर में आ गया और रोता रोता वापस आया था। एक ऐसी आपदा है, और कितने दिन, ग्यारह दिन ऐसी ऐसी आपदाएं मेरे ऊपर आई। कभी मेरा शरीर बदलता, कभी मेरी हड्डियां अपने आप चरमराने लगती। लंगड़ा कर चल रहा था, मेरी दोनों टांगें अब काम नहीं कर रही। लेकिन सिद्धियां ऐसी ही होती है, आपके शरीर को विकारी बना देती हैं, लेकिन सिद्ध हो जाने के बाद हर चीज़ वापस मिलती है। मुझे मेरा पूरा शरीर वापस मिल जाएगा, ये घाव भर जाएंगे, कीड़े मेरे शरीर में दोबारा रेंगेंगे नहीं, मैं कभी बीमार नहीं होऊंगा। मैं जल्द ही इस शक्ति को अपने काबू में कर पाऊं। ग्यारह दिन होने के बाद जब बारहवीं रात थी, बारहवीं रात बहुत अजीब और गरीब सी थी। मेरा एक हाथ मेरे काबू में नहीं, अपने आप मैं अपने चेहरे को नोचता जा रहा। मुझे लग रहा था मेरे आधे शरीर पर काबू किया जा चुका है, लेकिन मेरी एक बाजू उस दूसरी बाजू को रोकने की कोशिश कर रही। मैंने अपनी एक बाजू एक पत्थर के साथ बांधी तो वो पत्थर भी मैंने उंगलियों से कुचल डाला था, हड्डी टूट गई। उसके बाद उस बाजू को पेड़ से बांधा। इस तरह रात गुजारी थी। शरीर पर बहुत ज़्यादा जख्म हो गए थे। पंद्रह रातें गुजर गई। पंद्रह रातों तक मेरी दोनों टांगें काम नहीं कर रही। एक बाजू को मैंने चौदहवीं रात काट डाला था। इस तरह सिर्फ एक बाजू। मेरी आंखों में अब भी उम्मीद थी, मैं जब उस पर काबू पा लूंगा ना, उसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। मेरी आंखों से हरे रंग का खून टपका करता, मेरी जबान पर कीड़े आने लगते, शरीर पर कीड़े पड़ चुके थे, मेरे शरीर से गंदी सी बदबू आया करती थी। मैं मल त्याग नहीं कर पाता था, मेरा पेट फूलता जा रहा था। ऐसी आपदा थी कि मैं मैं किसी बीमार की तरह वहां पड़ा हुआ, लेकिन सिद्ध सिद्ध करना चाहता था। मैं इच्छा की देवी को सिद्ध करना चाहता था। बाईस रातें गुजर चुकी थी। बाईसवीं रात मुझे मिट्टी खानी पड़ती थी, क्योंकि अठारहवीं रात को मेरे शरीर में ऐसा विकार आया कि मेरी ज़बान जिस भी चीज़ को खाने की कोशिश करती वो मिट्टी बन जाती। चाहे मैं फल खाऊं, मांस खाऊं, लकड़ी खाऊं, अपने आप वो मिट्टी बन जाती। मैं अब मिट्टी खाना सीख गया था। ज़्यादा समय नहीं है, ये शक्तिशाली देवी है, इच्छा की देवी, इस पर काबू जल्द ही मैं पा लूंगा। बाईस रातें गुजर गई और तेईसवीं रात एक और आपदा आ गई थी। मेरे पेट के अंदर से अतड़ियां अपने आप फट फट कर बाहर निकल रही। हथड़ियों के बिना भी मैं जिंदा था, मैं मरा नहीं। शरीर की अतड़ियां बाहर आ गई थी, मेरा पेट बाहर था, मैं कुछ खा नहीं सकता था, लेकिन मेरे अंदर वो शक्ति थी, मुझे मरने भी नहीं दे रही, यानी उसे सिद्ध करने के करीब था मैं।
इस तरह तीस रातें गुजर गई। मेरा शरीर हड्डियों का कंकाल बन गया था। जो शरीर पर मांस था ना, वो बिल्कुल पत्ते की तरह हरे रंग का हो गया। ऐसा लग रहा था मैं कोई चलता फिरता पेड़ हूँ। घिसट घिसट कर बाजुओं के जरिए चला करता। मेरी टांगें जड़ों की तरह हो गई थी। उन्हें हिला तो पा रहा था, लेकिन उनके जरिए मैं चल नहीं पा रहा। विकारी बन गया था मैं, विकारी। लेकिन वो खत्म होने का नाम नहीं ले रही। उसके कितने हिस्सों पर काबू पाना होगा, ये मैं इकतीसवें रात जानना चाहता था। उसके किसी हिस्से पर काबू पाने के लिए आज रात मैंने कोई खास साधना नहीं की। मैं जानना चाहता था उसके कितने हिस्से हैं, उसका आकार क्या है, कितने हिस्सों पर मैंने काबू पाया है। सिद्ध, मैं उसे सिद्ध करना चाहता था। वहां पर साधना करने लगा। उस शक्ति को शरीर से बाहर निकाला। दोबारा उसे अपने शरीर में मैं तब डालूंगा जब जान जाऊंगा आखिर समय कितना लगेगा। जब भी हम कोई साधना करते हैं दिन के बारे में नहीं सोचते हैं। बड़ी साधनाएं लंबी चलती हैं, लेकिन उसमें ऐसी आपदाएं थोड़े ना आती हैं। जब किसी को काबू करना हो वो शक्ति ज़्यादा लंबी नहीं चल सकती। मैं पहले पता करूंगा आखिर ये शक्ति कितनी मजबूत है। कहते हैं पहले सब कुछ जान जाए, कई बार हम मन हार सकते हैं, इसीलिए बाद में हमें इसके बारे में खुद ब खुद पता चलता है। लेकिन मैं बहुत बड़ा विकारी बन गया था। मैं पता नहीं कैसे सह पाऊंगा। मिट्टी खाकर रहना पड़ रहा था, अंतड़ियां बाहर जा चुकी थी, दांत मेरे झड़ चुके थे। मैं बड़ी मुश्किल से मंत्र बोल पा रहा था, लेकिन फिर भी मेरे अंदर हठ था, हठ, मैं एक देवी पर काबू पाऊंगा। मैंने अपनी चमड़ी को उधेड़ कर सामने रख दिया था। वो चमड़ी जिसमें वो देवी की एक आकृति बनी हुई, उसके ऊपर हाथ रखकर मैं मंत्र पढ़ने लगा। आखिर उसके हिस्से कितने हैं, कितने हिस्से। उसने अपनी शक्ति का प्रदर्शन मेरी आंखों के सामने किया था। हमारा ये ब्रह्मांड और ब्रह्मांड में ये समय, समय बिल्कुल एक किताब के पन्ने की तरह होता है। एक पन्ना, दो पन्ने, तीन पन्ने, लेकिन समय खत्म नहीं होता, पन्ने चलते चले जाते हैं। और आपको पता है समय का अंत कहाँ पर होता है? जहां समय की शुरुआत हुई थी, यानी बिल्कुल एक गोल सर्कल की तरह, एक गोले की तरह। जब हमारे ब्रह्मांड का अंत होगा ना, तब हमारे ब्रह्मांड की शुरुआत भी होगी। मान लो अंत ही शुरुआत है, यानी समय सिर्फ एक भ्रम है। यहां पर कोई भूतकाल नहीं है, भविष्यकाल नहीं है, बल्कि अनंत वर्तमान काल है। ये वर्तमान है जो आगे चलता चला जाता है। कभी कोई भूतकाल तो था ही नहीं, ना कोई भविष्य है। अनंत वर्तमान, और ये शक्ति उसी तरह अनंत। मैं महसूस कर पा रहा इसके हिस्से गिनने की कोशिश शुरुआत में की थी। बीस, पचास रातें, सौ रातें, हजार रातें, लाखों रातें, करोड़ों रातें, अरबों रातें, खरबों रातें, लाख करोड़ों रातें, अनंत रातें मुझे ये आपदाएं सहनी होंगी। हर रात अलग, हर रात अलग। उस शक्ति के सामने मैं जमीन पर लेटकर माफी मांग रहा था। माफ कर दो मुझे, तुम्हें काबू नहीं किया जा सकता। जैसे इच्छा को काबू नहीं किया जा सकता, इच्छाएं नहीं मरती, उसी तरह तुम्हारा भी कोई अंत नहीं है। तुम्हें मैं काबू ही नहीं कर सकता। इतना इंसान का जीवन ही नहीं होता, इतना ब्रह्मांड का जीवन नहीं है। मैं तुम्हें काबू नहीं कर सकता, मुझे मुझे माफ कर दो। दूर चली जाओ मुझसे, दूर चली जाओ। वो आवाज, वो इच्छा की देवी की आवाज थी। तुम मुझ पर काबू करना चाहते थे, मैं तुम्हारी हो गई हूं, बस तुम मुझे काबू कर लो। शक्ति बस तुम्हारी होने ही वाली है। अब आपदाएं हर रात आती रहेंगी, हर रात आपदाएं आती रहेंगी। तुम्हें इंतजार करना होगा इसके अंत होने का। मैंने गिड़गिड़ाते हुए कहा था, इसका तो कोई अंत ही नहीं है। और देवी ने हंसते हुए कहा था, <laughs> ये तो तुम्हें शुरुआत के पहले देखना चाहिए था। हर चीज उलझने के लिए नहीं होती। कुछ शक्तियां ऐसी होती हैं जो ब्रह्मांड के लिए ज़रूरी तो होती हैं, लेकिन तुम जैसे तुच्छ इंसान एक छोटी से तंत्र विद्या करने वाले सोच लेते हैं उस पर काबू किया जा सकता है। तुम्हें सबक तो ज़रूर मिलेगा। मैं माफ़ी मांगता रहा था पूरी रात, माफ़ी नहीं मिली थी। चमड़ी उधेड़ कर वो लकड़ी की मूर्ति जब मैं वापस देकर आया था उसी कबीले वालों के पास, मुझे भालों के साथ मारने की कोशिश की गई, तलवारों से मेरे टुकड़े करने की कोशिश की गई, वो पत्थरों से मुझे कुचल देना चाहते थे। हर किसी ने कोशिश की थी कुचल कुचल कर मारने की, काटने की। मेरे हिस्से फिर से जुड़ जाते। अंतड़ियां तो मेरी थी नहीं, भूख मुझे लगती नहीं थी, मिट्टी चाट कर मैं जिंदा रह सकता था। अमर सा बन गया था मैं, अमर सा, लेकिन ऐसे ऐसे जैसे कोई मुर्दा हो। मेरा ये श्राप मेरे साथ चलता जा रहा है, चलता जा रहा है। तीस साल पहले वो रातें शुरू हुई थी, आज भी वो रातें चल रही है। मेरा रूप बदल जाता है, कभी कभी मुझे शरीर मिल जाता है, लेकिन हर रात एक भयानक रात होती है जिसका अंत होगा या नहीं मैं नहीं जानता। इच्छा की देवी ने मुझे वो जवाब ढूंढने के लिए कहा था जो मेरे श्राप को खत्म कर देगा। आखिर इच्छाओं का अंत कैसे होता है? आज भी मैं जवाब ढूंढ रहा हूं, इच्छाओं का अंत कहां पर है? मेरे पास कोई जवाब नहीं है। कोई सिद्ध योगी, कोई तांत्रिक, कोई साधु मुझे यह जवाब नहीं दे पाता। आखिर इच्छाओं का अंत क्या है? ये जवाब मैं तब तक ढूंढता रहूंगा जब तक मिलता नहीं। ना मैं मरूंगा, ना यह दर्द कम होगा। मेरी एक गलती मुझे ताउम्र जब तक मैं बचा हूं यह दर्द सहते हुए गुजारते रहनी पड़ेगी। क्या आपके पास वो जवाब है? आपकी इच्छाओं का अंत कैसे होगा?